नमस्कार दोस्तों, आज का जो टॉपिक है बड़ा ही आम टॉपिक है। टॉपिक है हमारा hardware और उसमें भी input device. अब बात ये होगा सर ये आम टॉपिक है तो ये सेशन रखा क्यों गया? दोस्तों है तो ये आम टॉपिक, सबने सुना है कि ये input device होता है, लेकिन इस टॉपिक से अगर आपके एग्जामिनेशन में सवाल आते हैं तो आप कंफ्यूज होते हो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे इंटररिलेटेड क्वेश्चन होते हैं या बहुत सारे ऐसे कंफ्यूजन वाले टर्म हैं जो आपको कंफ्यूज करते हैं और एग्जाम में वो रॉन्ग करके आ जाते हो। तो अगर इस डिवाइस से एग्जाम में सवाल आ रहा है और आप कंफ्यूज होते हो वहां पे, तो ये सेशन आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के सेशन में मैं आपको एक ही सेशन में मैंने पूरा hardware बता देता, लेकिन ये इनपुट है ये आउटपुट है, लेकिन नहीं, चूंकि यहाँ तक हमें अंदर तक जाना है, कुछ डेप्थ नॉलेज हमें यहाँ पे लेना है, इसलिए मैंने ये पूरे hardware पार्ट को मैंने तीन भाग में बांटा है। एक भाग में मैं पूरा इनपुट बताऊंगा, दूसरे भाग में पूरा आउटपुट बताऊंगा और फिर मिसलेनियस है वो मैं थर्ड पार्ट में बताऊंगा। तो ये मैंने पूरा प्लानिंग करके रखा है ये hardware के लिए। मैं ऊपर ऊपर नहीं पूरा अंदर तक जाऊंगा, ताकि इसके बाद से, आज के सेशन के बाद से अगर इस टॉपिक से रिलेटेड आपके एग्जाम में सवाल आता है, अगर आप यहाँ पे मेरे साथ आधा घंटा बिताते हो तो इसके बाद इस टॉपिक से अगर सवाल एग्जाम में आ रहे हैं तो वो आपसे छूटेंगे ना, कंफ्यूज नहीं होगा वहाँ पे और सही आंसर करके आओगे और जो भी उसके मार्किंग हुए वो आपको मिलने वाला है। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं आज के सेशन में। जी मेरा नाम है Vivek Pandey, स्वागत है Adda247 प्लेटफॉर्म पे और हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं अबाउट hardware. दोस्तों मैंने पहले बताया था कि कंप्यूटर के बेसिक काम होते हैं क्या, तो आई, पी, ओ और एस, इनपुट, प्रोसेस, आउटपुट और स्टोरेज। बात करते हैं इनपुट की यहाँ पे हम, तो वो डिवाइस जिससे सिस्टम को इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं वो मेरा इनपुट है और आज का जो पूरा सेशन होने वाला है वो सिर्फ इनपुट पे होने वाला है। ठीक है, तो दोस्तों मैंने बताया वो सारा डिवाइस जिससे सिस्टम को इंस्ट्रक्शन इन करते हैं, वो डिवाइस जिससे सिस्टम में इंस्ट्रक्शन इन होता है वो होता है इनपुट। ठीक है, इंस्ट्रक्शन जिससे इन होगा वो होगा इनपुट। जैसे कि बात करते हैं, ये समझ में आ गया, तो आज पूरा सेशन होने वाला है आई पे। दोस्तों ये वो डिवाइस है, input device जिसको हम लोग कहते हैं, यानी वो सारा डिवाइस का नाम यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, जिससे हम लोग सिस्टम में इंस्ट्रक्शन इन करते हैं। ठीक है, सिस्टम को इंस्ट्रक्शन देना है तो ये सारे डिवाइस का इस्तेमाल करते हैं। उदाहरण के तौर पे हमें कोई टेक्स्ट करना है तो भाई कीबोर्ड के माध्यम से दे दिया। आ, हमें आवाज़, आ, मैं ऑडियो इनपुट देता हूँ, यात्रीगण कृपया ध्यान, ये हमारी जो क्लासेस अभी चल रही है माइक के माध्यम से क्लासेस ले रहे हैं, तो ये भी हमारा एक input device है। तो ऐसा करके बहुत सारे input device है जो इस्तेमाल किए जाते हैं, क्योंकि मैंने बताया था कि कंप्यूटर सिर्फ एक ही नहीं है जो आप सोचते हो, सिर्फ आपका लैपटॉप ही कंप्यूटर नहीं, कंप्यूटर कह सकते हैं कि कैलकुलेटर से लेकर इसरो तक कंप्यूटर लगा हुआ है। तो हर जगह कहीं ना कहीं input device का मापदंड अलग अलग हो जाता है, उसके यूजेस अलग अलग हो जाते हैं। कहीं कहीं एक ज़माना ये भी था कि इनपुट का कहने का मतलब एक आदमी का वो काम ही नहीं था, कम से कम मल्टीपल्स लोग मिलते थे तब जाके डेटा इनपुट होता था। तो ये दौर भी रहा है, तो कहीं ना कहीं हर जगह कुछ input device का इस्तेमाल हुआ है। तो वो सारी कैटेगरीज के बारे में, और सबसे मुख्य बात है कि सर इस टॉपिक से जो क्वेश्चंस आते हैं वो आते कैसे हैं और अगर हमें कंफ्यूजन है तो वो कैसे दूर होगा, तो वो सारे चीज़ों का जवाब है जो आज के सेशन में आपको देने वाले हैं। दोस्तों ये नाम है जो आपको पहले भी आपने सुना होगा, keyboard, mouse, joystick, light pen, track ball, scanner, graphics tablet, microphone, M I C R magnetic ink character recognition, optical O C R optical character recognition या रीडर दोनों कहा जाता है, bar code reader, O M R, ये सब सारे हो गए Input Device. ठीक है, नाम तो सुना है सर, नाम कुछ चर्चा करने वाली जिक्र भी था, ये आप लोग सर्च करके भी देख सकते थे। बात करते हैं क्वेश्चंस की। सर आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि इनमें से, आपके एग्जाम में पूछा जाता है इनमें से कौन सा है जो पॉइंटिंग डिवाइस है, आंसर आपका होगा ये सब, mouse, joystick, light pen, track ball, ये सब क्या है, पॉइंटिंग डिवाइस है। ठीक है, साथ ही साथ आपका जो टच, आपके लैपटॉप में जो टच पैड है वो भी आप देखते हो माउस होता है, तो वो भी आपका एक पॉइंटिंग डिवाइस ही होगा। तो एक सवाल का आंसर मिला सर, पॉइंटिंग डिवाइस कौन कहा जाता है, mouse, joystick, light pen, track ball, ये सब क्या हमारा पॉइंटिंग डिवाइस। सवाल ये पूछा जाएगा सर कौन सा डिवाइस है जो hardware को सॉफ्टवेयर में कन्वर्ट करता है, यानी हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करता है, सॉफ्ट कॉपी में, हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट कौन करता है दोस्तों, तो वो हमारा स्कैनर हो गया। हम लोग जो ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं दोस्तों, वहाँ पे एक टैब का इस्तेमाल करते हैं और एक पेन का इस्तेमाल करते हैं, उसे कहा जाता है ग्राफिक्स टैबलेट। आप देख सकते हो यहाँ पर कहीं होगा वो, आ, देखो यहाँ पे ये छोटा सा ये वाला बगल वाला, ठीक है, तो वो हमारा हो गया graphics tablet. Microphone, mic, audio input देना है तो माइक का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा और भी जो आप बैंक में देखते हो एम आई सी आर, ये जो कोड रीडर होता है, एम आई सी आर कोड को जो रीड किया जाता है वो एक डिवाइस से किया जाता है, वो हमारा एम आई सी आर का था, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। दूसरा ओ सी आर, ऑप्टिकल कैरेक्टर, बहुत सारा ऐसा सिक्योरिटी पेपर, जैसे हमारा कह सकते हैं कि पासपोर्ट वगैरह वेरीफाई जो होता है वो एक बहुत तरह से बारीकी स्कैनर से इस्तेमाल होता है, तो इसीलिए यहाँ पे ओ सी आर का इस्तेमाल होता है। बार कोड रीडर आपसे पूछा जाएगा इसमें कौन सा डिवाइस है प्रोडक्ट डिटेल को रीड करेगा, कोई भी प्रोडक्ट का आप देखते हो बार, बार कोड रीडर स्ट्रिपिंग दी रहती है, ये स्ट्रिपिंग इस टाइप का होता है, तो इसमें प्रोडक्ट के बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन होता है, तो ये यहाँ पे हो गया। आजकल क्यू आर भी आ गया, आप लिख सकते हो अब क्यू आर रीडर भी हो गया। क्विक रिस्पॉन्स होता है, लिख देना कहीं क्विक रिस्पॉन्स, ठीक है, तो ये भी हमारा आ गया, ये भी हमारा Input Device में आजकल हम मोबाइल स्मार्टफोन से स्कैन कर रहे हैं तो क्विक रीडर होता है, यूपीआई वगैरह हम लोग जो ट्रांजेक्शन करते हैं तो वो भी एक तरह से इनपुट ही डिवाइस हो गया ना भाई, तो वो हमारा हो गया इसमें। इसके बाद ऑप्टिकल मार्क रीडर जो हमारा ओ एम आर, जब ऑफलाइन एग्जाम, बहुत सारे एग्जाम जो अभी भी ऑनलाइन ऑफलाइन होते हैं और उस एग्जाम में अगर आपके उतने लाखों करोड़ लाखों आंसर सीट है तो बैठ के वो मैनुअली चेक नहीं करता, किसी डिवाइस में इंसर्ट किया जाता है और वो फिर रिजल्ट आपको दे देता है। तो ओ एम, ओ एम आर हो गया, ये भी हमारा क्या है, तो ये भी हमारा एक Input Device है। चलिए, तो एक बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे है और क्या किस कैटेगरी में आता है ये जानकारी आपको यहाँ पे मिल गई। नाम याद रखिएगा और किसका क्या यूजेस है वो याद रखिएगा। एग्जाम में ये पूछा जाता है कि इसका क्या इस्तेमाल है भाई, स्कैनर का क्या काम है, ट्रैक बॉल का क्या काम है, ऐसे सवाल हैं जो आपसे पूछे जाते हैं। ये सारे डिवाइस का यहाँ पे देख भी सकते हैं आप। वेबकैम हो गया, ये भी हमारा Input Device है जिससे हम लोग क्लास ले रहे हैं। वेबकैम भी हमारा क्या हो गया, तो ये भी हमारा Input Device हो गया। आप दिमाग लगाओ ना भाई कि वो डिवाइस जिसे सिस्टम को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं वो सारा Input Device हो गया, ठीक है।
आ, इसी प्रकार हमारा ये जॉयस्टिक जो गेम खेलने में उपयोग में लाया जाता है ये भी हमारा input device है। तो ये नाम और उसका यूज और वो किस कैटेगरी में आता है, ये तीन पॉइंट है जो यहाँ से आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बनते हैं। बात करते हैं आगे। देखो अब ये थोड़ा सा ट्विस्टेड क्वेश्चन आ गया है यहाँ पे। एग्जाम में कभी-कभी ये पूछा था इनमें से कौन सा डायरेक्ट input device और कौन सा इनडायरेक्ट input device है। ये दो सवाल हैं जो किसी किसी एग्जाम में ये पूछे गए हैं। अब ये कंफ्यूजन यहाँ पे हम क्रिएट क्लियर कर देते हैं। जितना भी input device है सबका काम है इंस्ट्रक्शन को इन कर देना सिस्टम में, ठीक है। अब इसमें है कि कुछ है जो डायरेक्ट इनपुट हो जाता है, कुछ इनडायरेक्ट इनपुट होता है। तो डायरेक्ट इनपुट किसे कहा जाता है? एक ऐसा input device. आप पहले input device का फंक्शन समझिए भाई। हम कुछ भी यहाँ पे डिवाइस है मेरे पास, मैंने यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिया और वो कंप्यूटर के पास गया और कंप्यूटर को अंदर जो भी चाहिए वो उसको 1010 में ही कन्वर्ट करेगा, तभी समझ पाएगा। ये आप आदिकाल से चला आ रहा है भाई, कंप्यूटर वन जीरो ही जीरो वन जीरो वन ही समझ पा रहा है। तो कहीं ना कहीं कुछ ऐसा डिवाइस है जो जो भी इनपुट उसमें जाता है क्लोज टू जीरो वन कर देता है, यानी कि वो मशीन रीडेबल फॉर्म में ऑलरेडी कन्वर्ट किया रहता है, ठीक है। जैसे कि स्कैनर, जैसे कि आप मान, मान लो कि वो स्वैपिंग मशीन हो गया, पीओएस जिसको कहते हैं, पॉइंट ऑफ सेल। तो आपका कुछ पता है उसमें क्या लिखा गया है, क्या वो ऑलरेडी मशीन रीडेबल फॉर्म में कन्वर्ट किया गया है। जितना अभी हम एम आई एस सी आर की बात कर रहे थे, ओ सी आर की बात कर, उसमें जो भी कोड या क्यू आर की भी बात कर रहे हैं, उसमें ऑलरेडी कुछ कोड है जो ऑलरेडी मशीन रीडेबल में कन्वर्टेड है, हम उसको रीड नहीं कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि क्लोज टू मशीन रीडेबल है, इसीलिए इसे कहा गया है डायरेक्ट input device. आप समझिएगा बातों को। ये क्यू आर कोड हो गया या फिर B, B, B C R code हो गया, एम आई सी आर या कोई भी स्कैनर डिवाइस होता है, उसका जो इनपुट है ना वो ऑलरेडी कोडेड फॉर्म में, यानी ऑलरेडी मशीन रीडेबल फॉर्म में, इसीलिए इसे कहा गया है डायरेक्ट input device. उदाहरण आपका सारा स्कैनिंग डिवाइस आ गया। पीओएस भी इसी में आता है। पीओएस का मतलब होता है पॉइंट ऑफ सेल, वो जो स्वैपिंग मशीन होता है, आप देखते हो कहीं भी जाके जब बिल पे करते हो क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड से, तो स्वैपिंग मशीन को पीओएस कहा जाता है, पॉइंट ऑफ सेल टर्मिनल इसको पूरा कहा जाएगा। चलिए बात करते हैं दोस्तों, पॉइंट ऑफ सेल समझ में आ गया। तो ये डायरेक्ट इनपुट का कॉन्सेप्ट है जिसके इनपुट कंटेंट जो है ऑलरेडी मशीन रीडेबल फॉर्म में होते हैं। आप दिमाग में बैठा लेना कि इसका ये ऑलरेडी कन्वर्टेड है, क्यूआर का भी तो कुछ कुछ ऐसा होता है जो हम डायरेक्ट नहीं समझ पाते हैं, तो वो हमारा आ गया डायरेक्ट इनपुट में। अब इसी का जस्ट उल्टा होता है इनडायरेक्ट input device. एक ऐसा input device, समझिएगा अब चीज़ों को मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, ऐसा input device जिसके जो इनपुट कंटेंट है वो ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में होता है, यानी उसके कोड को हम समझ सकते हैं। अगर मान लो कि कीबोर्ड में हमको लिखना है विवेक, तो भी लिखा हुआ है ना वहां पे, हम भी के बारे में समझ रहे हैं ना, ये भी है। ऑडियो हम जो भी अभी बातें कर रहे हैं वो हम समझ रहे हैं ना कि हम तो समझ सकते हैं भाई, ठीक है, लेकिन जो चीज़ें हम समझ सकते हैं मशीन उसको आसानी से समझ नहीं सकता है। तो इसको पहले ये मशीन रीडेबल में ये कन्वर्ट करता है इंटरनली, ठीक है। आप भी है, अगर मान लें भी मैंने कीबोर्ड से इंसर्ट किया तो पहले वन जीरो में ये कन्वर्ट होगा, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि ऐसा input device जिसमें इनपुट इंस्ट्रक्शन को पहले मशीन रीडेबल में कन्वर्ट करता है, यानी लिखा होगा data is not in machine readable form, यानी मशीन रीडेबल फॉर्म में डेटा उसमें नहीं होता है, पहले कन्वर्ट होता है पर तब वो प्रोसेसर के पास जाएगा, ठीक है। तो वो हमारा हो गया इनडायरेक्ट input device. जैसे कीबोर्ड, कीबोर्ड में हम लिखते हैं भी, फिर वहां जाता है वन जीरो वन जीरो अंदर गया। उसी तरह माउस में, माउस में हम मान लो कि वहां पे कोई सेलेक्ट सेलेक्ट किया, फिर वो सेलेक्ट अंदर टेक्स्ट ही गया अंदर, या क्लिक किया तो वही क्लिकिंग एरो है, हम समझ रहे हैं कि क्लिक कर रहे हैं तो फिर क्लिकिंग अंदर जाता है। इसी तरह जॉयस्टिक गेम हम लोग जो खेल रहे हैं उसका भी वही सीन है, हम इंस्ट्रक्शन तो दे दिए भाई लेफ्ट में, हमको पता है ना इससे इधर लेफ्ट जा रहे हैं इधर राइट जा रहे हैं, लेकिन फिर अंदर में जाकर वो कोड होता है कि लेफ्ट का मतलब ये, राइट का मतलब है। इसी तरह जितना भी आप लोग देख पा रहे हैं जो विदाउट स्कैनर है, जिसमें कोडेड मशीन रीडेबल फॉर्म में नहीं है, ठीक है, तो वो हमारा इनडायरेक्ट input device हो गया। अब ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट मैंने बता दिया, कॉन्सेप्ट भी आपको दे दिया। अब आपको दिमाग लगाना है कि क्या क्या डायरेक्ट और इनडायरेक्ट हो सकता है। ऑलरेडी मैंने सब कुछ बता भी दिया, लेकिन एक आईक्यू अपना चेक कर लीजिएगा यहाँ पे कौन किस में आता है, ठीक है। सिंपल बात है, जिसमें code already machine readable form में है, जैसे कि एटीएम कार्ड का स्ट्रिपिंग हो गया, क्यूआर का स्ट्रिपिंग हो गया, एमआईसीआर का स्ट्रिपिंग हो गया, तो ये सब हमारा किस में आ जाएगा, तो ये सब हमारा आ जाएगा किसमें, तो डायरेक्ट में। और जिसमें ऐसा काम नहीं हुआ रहता है, मशीन रीडेबल फॉर्म में डायरेक्ट डेटा नहीं रहता है, वो इनडायरेक्ट हो गया, जैसे कीबोर्ड माउस वगैरह हो गया। तो ये दो पॉइंट था जो आपको कंफ्यूज करता था एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी, तो ये दो डाउट रख लीजिएगा, मैंने आपको बता दिया, कहीं सेव भी कर लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट भी है। आगे बात करते हैं, अगला मैं बात कर रहा हूँ कीबोर्ड के बारे में। कीबोर्ड से भी एग्जाम में सवाल पूछा जाता है, ठीक है। क्या क्या क्वेश्चन बनता है आपसे पूछा जाएगा कि सर इनमें से कौन सा है जो मॉडिफायर की कहा जाता है दोस्तों, इसको मॉडिफायर की कहेंगे, ठीक है, या इसे हम लोग कॉम्बिनेशन की भी कहते हैं। कॉम्बिनेशन की पूछा जाता है सवाल में कि इनमें से कौन सा है मॉडिफायर की या कॉम, या फिर ये पूछा जाएगा कि एक सेकंड, मॉडिफायर जैसे हो गया, जैसे कि C T R L control, ठीक है, जैसे कि हमारा हो गया शिफ्ट, जैसे कि हमारा हो गया अल्ट, ठीक है, ये तीनों को कहा जाता है मॉडिफायर की। तो आपके सवाल में पूछा जाएगा control shift alt is the example of which type of key, जवाब हो गया। दूसरा हमारा होता है एक टॉगल की हम लोग कहते हैं, ठीक है, टॉगल की। तो टॉगल की में क्या आता है दोस्तों, तो टॉगल की में हमारा कैप्स लॉक आ जाता है। मैं लिख देता हूं सारा नाम, बस ये याद रख लेना, ठीक है। ये कैप्स लॉक हो गया, नम लॉक हो गया, स्क्रॉल लॉक हो गया, तो ये सब हमारा कैप इसमें आ गया टॉगल की में। इसके अलावा आपको मालूम है कि फंक्शनल की क्या होता है, ठीक है, फंक्शन की क्या होता है, F1 से F12, ठीक है। इसका शॉर्टकट का यूज भी आपको याद रखना होगा, जो हम विंडोज का चैप्टर जब पढ़ाएंगे उसमें बताएंगे, ठीक है। तो ये आपका हो गया फंक्शन की। स्पेशल कैरेक्टर, जैसे ये हम देख रहे हो ना कि एट the rate, इसे स्पेशल की भी कहा जाता है, ठीक है।
स्पेशल की कह सकते हैं। आप जब कभी भी कोई अगर यूज़ करते हो पासवर्ड बनाने में बोला बोला जाता है कि यूज़ स्पेशल की लिखा होता है ना, स्पेशल की में आप क्या डालते हो, या सिंबल की भी हम लोग कहते हैं इसको, तो स्पेशल की में आप एट द रेट वगैरह ही डालते हो, ठीक है, एट द रेट हो गया, डॉट हो गया, जो पासवर्ड वगैरह में यूज़ करते हो, इसीलिए इसको स्पेशल की कहा गया, ठीक है। और मैं बता देता हूँ अल्फा न्यूमरिक की, अल्फा न्यूमरिक की जिसमें अल्फ़ाबेट और नंबर यानी कि ए से जेड और जीरो से नाइन, ये अल्फा न्यूमरिक की आ गया, ठीक है। आ, इसके बाद आपका बाकी नाम से याद रखिएगा, ये आपका स्पेस की है, जो आप पूछा जाएगा सबसे बड़ा की करना स्पेस की है, ये हमारा डिलीट की है। अगर पूछा जाएगा कि राइट साइड डिलीट अगर कैरेक्टर को करना है तो क्या इस्तेमाल करेंगे, तो डिलीट, ठीक है। अगर लेफ्ट कैरेक्टर को इस्तेमाल करना है तो हम लोग बैक स्पेस का इस्तेमाल करते हैं, तो ये हो गया, और शिफ्ट बता दिया। तो ऑलमोस्ट दोस्तों ये हैं जो कैटेगरीज ऑफ कीज हैं जो एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, कैटेगरीज ऑफ कीज हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, पॉइंट एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। अल्फा न्यूमरिक की, मॉडिफायर की, कॉम्बिनेशनल की, फंक्शनल की, स्पेशल की हो गया, ठीक है। चलिए अब थोड़ा सा और चर्चा करते हैं, एक सेकंड। हाँ, तो ये हो गया कीबोर्ड्स के बारे में। तो ये कीबोर्ड के बारे में इतने सारे क्वेश्चंस जो आपको बनेंगे। साथ ही साथ मैंने इससे पहले बताया था आपको कि सॉरी माउस है उसको पॉइंटिंग डिवाइस कहते हैं, तो उससे भी रिलेटेड सवाल आपसे। हाँ, तो चीज़ और याद रखिएगा, पूछा जाता है ऐसे कीबोर्ड का इन्वेंटर क्रिस्टोफर लेथम सॉल जो थे वो कीबोर्ड बनाए थे, डॉगलस एंजल वर्ड थे जिन्होंने माउस का इन्वेंशन किया। तो हिस्ट्री में कभी कभी ये सवाल बनता है दोस्तों। तो ये input device के कुछ कंफ्यूजन पॉइंट थे जो मैंने आपके साथ शेयर किया। आपको इतना आज के बाद input device से कोई अगर सवाल आएगा तो आपका छूटेगा नहीं, क्योंकि सवाल ऐसे ही बनेंगे एग्जाम में, ठीक है, ऐसे ही एग्जाम में बनेंगे कि सर इसका क्या इस्तेमाल है, ये किस कैटेगरी में है और इस आ, क्या इस्तेमाल है, किस कैटेगरी में है, ये दो चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता है, ठीक है। तो ये दो सारा सारा डिवाइस के बारे में मैंने आपके यहाँ साथ जिक्र कर लिया। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये आपको समझ में आ गया, ठीक है। तो इसी तरह कल मैं आउटपुट डिवाइस के लेके आऊँगा सेशन। आउटपुट डिवाइस में सबका काम अलग अलग जाना है, वहाँ पे प्रिंटर का पूरा टाइप जानना होगा हम लोगों को, जो कल वाले सेशन बताएंगे। जो मैं दोनों को एक साथ कर देता लेकिन कंफ्यूजन ज़्यादा होता। तो आज का सेशन में आपको बस इनपुट के बारे में पूरा समझना था कि ये इनपुट में आता है, ये इस कैटेगरी में है, इसका ये इस्तेमाल। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आज का सेशन आपके लिए खास रहा हो, यानी इनपुट वाला कॉन्सेप्ट है वो आपके दिमाग में छप गया होगा, आप यहाँ पे भूलेंगे नहीं। कल मैं सेशन लेके आऊँगा आउटपुट वाला और कुछ अदर डिवाइसेस के बारे में, पोर्ट्स वगैरह के बारे में भी हम लोग यहाँ पे पढ़ना है क्योंकि एग्जाम में ये पूछा जाता है, ठीक है। तो आज का सेशन यहीं अंत करते हैं, फिर मिलते हैं कल वाले सेशन में अलग इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए good luck, good bye and take care दोस्तों।